90 डिग्री इतना होता है थीटा में 0, 30, 45, 60, 90, साइन, साइन, कॉस, थीटा नहीं होगा, और साइन, कॉस, टेन, कॉट, सेक, और कॉस, चलो, यह हो गया मानसार ने, ठीक है न, इसमें ही हमको value fit करना है, तो बहुत सारे रट लेता है, और रट के तो काम चला लेता है, ठीक है न, लेकिन हमको यहाँ पे, हमको यहाँ पे निकालना है, जो मानसार ने, तुम लोग क्या करोगे, सबसे पहले 0, 1, 2, 3, 4 तक लिखना है, ध् सब्सक्राइब का फिर square root निकाल दो, यह जो value आएगा, यह sign का होगा, जैसे देको 0, 30, 45, 65 न, 1, 2, 3, 4, 5 होगा, न, 0 से लेकर 5 लिख दो आगे, पुर्ण संक्या में 0, 1, 2, 3, 4, 5, यह 5 हो गया, ठीक है, अब तुम इसका value find करोगे, तो तुम क्या मिलेगा, 4 से तुम 0 में भाग दो, या किसी में भाग दो, 4 से 0 में भाग दो, किसी में भाग दो, सॉरी, 4, 0 में किसी से भाग दो, तो क्या हैगा, 0, 0 का square root क्या होगा, 0, चलो यहाँ आजाओ, एक का square root एक ही होगा, 4 का क्या हो जाएगा, 2, 2 और 4, काट जाएगा, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 तो रख्ता दू ए रूत दू ऊंसके बाद रूट रूट रूटू शायीया साइन का value find हो गया बहुत ही आसान है साइन का value हो गया अब क्या करो तो साइन का जीस प्रकार्चे तुम लिखे हो ना ठीक इसको reverse कर दो उल्टा कर दो उल्टा just मैं एक और ट्रिक दूंगा जिसे तुम याद कर लोगे भूत आसानी से इसको reverse कर दो यानि कि 90 में है ना एक तो जीरो में हो जाएगा एक यह रूट तीन बट्टा दो एक बट्टा रूट दू एक बट्टा दू और जीरो यह साइन के बाद कॉस्ट का भी वैल्यू फाइंड हो गया ठीक है ना चलो अब टैन पर आओ तो मैंने कल बताया था टेन थीटा एक से भाग दो गए तो जीरो में ठीक हैब देंगे जीरो में किसी भी संग्याश बहाग देंगे तो परिभासित होगा कि पता है ना जीरो से किसी भी संख्या को भाग करेंगे तो परिभासित होगा तो परिभासित हो गया अब चलो कोट में तुम्हें काम कर सकते हो टेन का उल्टा कर दो ठीक रिवर्स कर दो ठीक है ऑपरिभासित एक आइकर 3 एकव थीछा तूर टो चलो टैकोट ओ गया अफ्यक कैसे निकालते है तुम्हें को पता होना करें शे चर्टा कास तो यह जाएगा और यह जीरो का अगर तुम रेसी प्रोकल करोगे तो क्या आएगा और परिभासित हो जाएगा ठीक है ना अब इसको ऐसे लिग दो परिभासित दो रूट दू दो बटा रूट तीन और एक तो कम्प्लीट हो गया यह तुम्हारा मानसाड़नी बन के त्यार हो गया इस कंडिशन में गलती होगा ही नहीं तुमको ठीक है मैं और कुछ बताता हूँ ट्रीक जिससे तुम याद कर लोगे देखो साइन ध्यान से सुनना और वैसी कोसेक निकालने के लिए तुम साइन का भी उल्टा करके साइन का रेसीप्रोकल तुम फैंड कर लोगे सा चार जीरो एक दो तीन चार लिक देना सब को चार से डिवाइड करके स्क्वाइर रूट कर देना तो जो आंसर आएगा वह साइन का वैल्यू आ जाएगा साइन जीरो तीस पैंतालिस साथ और नब्वे साइन का अगर हम रिभर्स कर देंगे जैसे लिखा हुआ है ना ठीक तो इसको पलट दो तो कॉसे कॉस आ जाएगा साइन में कॉस से भाग देंगे तो टेन आ जाएगा टेन को रिभर्स कर देंगे तो कॉट आ जाएगा इस परकार से तुम मानसार नहीं निकाल लोगे ठीक है ना चलो किसी को कोई दिक्कत है मानसार नहीं इस परकार से तुम मिकाल सकते हो एक और तरीका है याद रखने का किसी का भी वैल्यू फाइंड करने का तुमको एक तरीका में बता रहा हूं तुम याद करो साइन तीस ध्यांति सुनो साइन तीस